देखिए, आप में से काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि बिहार से दो वर्षीय बीएड करना चाहते हैं। उन सभी के लिए जो है बहुत ही अच्छी अपडेट है। अपडेट ये है कि उसका जो प्रवेश परीक्षा होता है एडमिशन के लिए, वो फॉर्म कब से फिलअप होगा उसका डेट यहाँ पे निकल के आ चुका है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बीएड के लिए कब से लेकर जो है कब तक फॉर्म फिल होने की संभावना है। इसके साथ ही साथ बीएड करने के लिए आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए, फॉर्म भरने के लिए कितना एप्लीकेशन फ़ी देना होगा, साथ ही साथ महत्वपूर्ण आपके पास दस्तावेज क्या होनी चाहिए, इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी हम कवर कर रहे हैं इस वीडियो में। और साथ ही साथ आप सभी जानते हैं कि इसमें प्रवेश परीक्षा होता है, उसमें जो भी अंक प्राप्त करते हैं उसके बिहाफ पे ही आपका एडमिशन हो पाता है। तो किस तरह से तैयारी करनी है उसके रिगार्डिंग भी हमने इस वीडियो में बात किया हुआ है। प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो एक पेपर का कटिंग है जिसमें बताया गया है कि बिहार में जो दो वर्षीय बीएड होने वाले हैं उसका जो प्रवेश परीक्षा है अगले हफ्ते से जो है आवेदन करने की पूरी संभावना यहाँ पे बन रही है। ठीक है, तो कब से लेकर जो है कब तक फॉर्म फिल किए जाएंगे, जैसे कि उसके रिगार्डिंग भी और जानकारी इसमें ऑलमोस्ट देखेंगे तो बता ही दिया गया है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब से शुरू होने वाले हैं। ठीक है, और इस साल जो है कितने सीटों पे भर्ती होने वाली है यानी कि एडमिशन होने वाला है उसके रिगार्डिंग भी बात करेंगे। और साथ ही साथ अगर आप दो वर्षीय बीएड करना चाहते हैं तो आपके पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए और एप्लीकेशन फ़ी आपको कितना देकर जो है फॉर्म को भरना होगा। और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि इसमें जो है बहुत सारे सरकारी कॉलेज होते हैं जिसके माध्यम से अगर आप बीएड करते हैं तो आपका जो है बहुत ही कम खर्चा में बीएड हो जाता है। तो सरकारी कॉलेज के लिए आपको तैयारी कैसे करना है, कितना अंक आपको प्राप्त करना चाहिए कि आपको जो है सरकारी कॉलेज मिल जाए। ठीक है, तो सभी चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे। ठीक है, सबसे पहले करना क्या है कि आपको जो है क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और आपको सर्च करना है easy to net dot com. ठीक है, यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपको ईजिली जो है easy to net dot com पे जो है सभी जानकारी आपको उपलब्ध करा दी जाती है। अब जब इसका आवेदन शुरू होता है ना तो यहीं पे आपको लिंक भी मिल जाएगा जिसके माध्यम से ईजिली आप लिंक को फाइंड करके फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे अभी जो है बिहार बीएड का जो है आपको लिंक देखने को मिल रहा होगा, हालांकि लेट से आएंगे तो नहीं देखने को मिलेगा, तो आप यहाँ पे सर्च कर लेना या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लेना, वहाँ भी हमने लिंक को उपलब्ध करवा दिया हुआ है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें जो है सभी जानकारी विस्तार से बताई गई है कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब से शुरू होने की संभावना है। साथ ही साथ यहाँ पे आप सभी जानते हैं कि पूरे देश में जो है चार वर्षीय बीएड भी लागू हुआ है, तो वो जो है स्पेशल एजुकेशन में लागू हुआ है, उससे आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, और हम जो बात कर रहे हैं जो है जनरल बीएड है। स्पेशल बीएड किन के लिए होता है, जो कि विकलांग बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं ना, वो जो है स्पेशल एजुकेशन में अपना बीएड करना चाहते हैं, तो वो जो है बारहवीं के बाद सीधे जो है चार वर्ष लगाकर अपना जो है बीएड कर सकते हैं।
उनको ग्रेजुएशन के बाद जो है दो साल का बीएड करने का मौका नहीं दिया जाएगा, ये बात बोला गया। लेकिन अगर आप जनरल में करना चाहते हैं, मान लीजिए जनरल का मतलब क्या कि किसी भी प्रकार के जो बच्चे हैं ना उसको आप पढ़ा सकते हैं, तो ये जो है दो साल में ही आपका बीएड होगा, जो कि ग्रेजुएशन के बाद ही होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, बिहार से करना चाहते हैं, अदर स्टेट से भी हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो है क्वालिफिकेशन और किस तरह से क्राइटेरिया रख, रखी जाती है। तो इसके लिए करेंगे क्या, सबसे पहले आपको नीचे आना है, ठीक है। नीचे आने के बाद जो इनका प्रीवियस ईयर का नोटिफिकेशन है उसको आपको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि हमने यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, तो उससे आपको प्रॉपर जानकारी यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। सबसे पहले हम क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग बात करेंगे कि इसमें जो है क्वालिफिकेशन क्या मांगी जाती है, ठीक है। उसके बाद हम और भी महत्वपूर्ण जानकारी के रिगार्डिंग हम बात करेंगे। तो क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं, थोड़ा सा हम जूम कर देते हैं चूँकि आपको समझ में आए। क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग बोला गया है कि अगर आप, ठीक है, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, वानिकी, वाणिज्य में स्नातक किए हुए, यानी कि दसवीं पास करके बारहवीं पास किए हुए हैं, फिर स्नातक तीन साल वाला किए हुए हैं, ठीक है, या फिर आपने पीजी भी किया हुआ है, ठीक है, पचास परसेंट अंकों के साथ, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ ही साथ अगर आपने बी बीटेक भी किया हुआ है, जैसे कि विज्ञान और गणित में पचपन परसेंट अंकों के साथ, तो भी आप फॉर्म को भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियर हो गया कि बिहार में जो सी सी टी बी एड है उसके लिए आपके पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, इसको फुलफिल करेंगे तो आप फॉर्म को भर पाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी कोई शिक्षा शास्त्री से बी एड करना चाहता है तो उसका जो है, जो स्नातक है शिक्षा शास्त्री होनी चाहिए, यहाँ पे बोला गया, जिसमें पचास परसेंट अंक भी प्राप्त उसको होनी चाहिए। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि और भी जानकारी दिया गया है, तो आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। इसमें हम आपको बता दें कि जो भी एस सी एस टी होते हैं या फिर कोई बी सी बी सी होता है, उसको जो है पाँच परसेंट छूट मिल जाता है, जो भी उसका क्वालिफिकेशन है उसके मार्क्स में, ठीक है। तो इन बातों को ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे तो इसमें बिहार का जो है मूल निवासी होने पे आपको जो है डोमिसाइल और बिहार के रूप में जो भी उसका सर्टिफिकेट है, आवास प्रमाण पत्र है, वो आपको देना होगा, जो कि डॉक्यूमेंट आपको बनवा लेनी है। कैटेगरी में देखेंगे जो भी बी सी बी सी हैं उनको जो है यहाँ पे बोला गया है कि सर्टिफिकेट देना होगा। तो बी सी बी सी के लिए देख सकते हैं क्रीमी लेयर अगर आप उसके अंतर्गत आते हैं तो लगा सकते हैं, तो क्रीमी लेयर भी आपके पास होनी चाहिए। बाकी आप ई डब्ल्यू एस हैं तो उसका ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र रहेगा, एस सी एस टी हैं तो जाति आप बनवा सकते हैं क्योंकि लगेगा, ठीक है। दिव्यांग है तो आपके पास दिव्यांग सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए। उसके बाद पहचान पत्र में एक आपको प्रूफ कोई देना होगा, जिसमें ड्राइविंग लाइसेंस, पहचान पत्र, Aadhaar card, PAN card, passport कोई भी आप एक लगा सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो इसमें और भी जानकारी मांगी जाती है, जैसे कि आपका जो भी क्वालिफिकेशन की जानकारी होती है, जैसे कि आपने मैट्रिक, इंटरमीडिएट, स्नातक पास किया हुआ है, ठीक है, उसकी जानकारी आपको देना होगा, या फिर आपने पीजी भी पास किया हुआ है तो उसकी भी जानकारी आपको देना होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें होते हैं।
अब यहाँ पे देखिए, इसमें होता क्या है कि आपका जो एग्जाम होता है ना, कुछ लिमिटेड जगह पे ही होता है। जैसे देख सकते हैं कि आरा हो गया, भागलपुर हो गया, छपरा हो गया, दरभंगा हो गया, गया हो गया, हाजीपुर हो गया। तो इस तरह के जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर होता है वो आपको देखने को मिलता है, जिसके माध्यम से आप यहाँ पे अपना परीक्षा केंद्र पे जाकर एग्जाम देते हैं, क्योंकि इसमें जो प्रवेश परीक्षा होता है उसके बाद ही सिलेक्शन होता है। प्रवेश परीक्षा की हम बात करें तो इसमें जो है 120 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 120 अंक आपको मिलता है। पूरी तरह से आपका ऑफलाइन ओएमआर सीट पे जो है आपका यहाँ पे एग्जाम होता है, जिसमें कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ पे बताया गया है कि जनरल इंग्लिश से जो है पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर कोई शिक्षा शास्त्री में करना चाहता है तो पंद्रह जो है शिक्षा शास्त्री से यानी कि संस्कृत से क्वेश्चन उससे पूछे जाएंगे। तो ये ऑप्शनल है, जिससे भी आप करेंगे उसमें से पंद्रह का ही आपको आंसर करना है। बाकी यहाँ पे हिंदी की बात करें तो पंद्रह, ठीक है, और जो भी रीजनिंग है उससे पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और जीए हो गया, जनरल अवेयरनेस हो गया, इससे जो है चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और टीचिंग लर्निंग एनवायरनमेंट से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल जो है एक सौ बीस आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक सौ बीस अंक आपको मिलेगा, किसी प्रकार की कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। अब इसमें जो भी अंक आप प्राप्त करेंगे ना, उसी के बिहाफ पे आपका डिसाइड होगा कि आपको जो है सरकारी कॉलेज मिलेगा या फिर प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। देखिए, तैयारी कहीं ना कहीं आप सही करेंगे, अंक अच्छा आएगा तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट आपके स्कूल कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं आपके बहुत ही कम खर्चा में आपका बीएड हो जाएगा। तो इसीलिए आपको जो है तैयारी भी करनी चाहिए। तैयारी के लिए हम आपको बेस्ट बुक के बारे में बताते हैं, जो कि चक्षु प्रकाशन के द्वारा प्रकाशित किया गया है। देखेंगे सी ई टी बीएड के लिए जो है आपका संपूर्ण STUDY GUIDE होने वाला है, जिसके माध्यम से और छः जो है सॉल्व पेपर आपको देखने को मिलेंगे। दो हज़ार तेईस का भी सॉल्व पेपर इसमें दिया गया है, जिसके माध्यम से आप तैयारी कर सकते हैं। इक्कीस प्लस जो है बहु महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, जिसके माध्यम से आप तैयारी कर सकते हैं। और बुक की खासियत यह है ना कि यहाँ पे इसका जो भी आपको सेट देखने को मिलेगा उसमें इसका उत्तर तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ उसका जो बखिया हल सहित उत्तर होता है वो भी आपको देखने को मिलता है, जिसके माध्यम से आप बहुत ही अच्छी ढंग से अपना तैयारी कर सकते हैं। तो परचेज करने के लिए हमने जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जिसके माध्यम से आप ऑनलाइन घर बैठे परचेज कर सकते हैं, या फिर कहीं भी बुक का दुकान है वहाँ भी जाकर चक्षु प्रकाशन का सी ई टी बीएड का बुक खरीद सकते हैं और अपना तैयारी कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है आपको तैयारी करनी है और अच्छा से अच्छा अंक प्राप्त करना है। समझ के चलिए कि पचासी प्लस अंक का प्राप्त करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की पूरी उम्मीद रहेगी, ठीक है। अब यहाँ पे इसमें जो है क्वालिफाइंग मार्क्स भी रखे जाते हैं, जैसे कि आप आरक्षित से आते हैं तो आपको जो है कम से कम पैंतीस परसेंट यानी कि बयालीस अंक लाने पे ही क्वालिफाई माना जाएगा। वही कोई एस सी एस टी है, बी सी बी सी है, कोई महिला है, कोई विकलांग है, ई डब्ल्यू एस है, तो उसको जो है थर्टी परसेंट यानी कि छत्तीस अंक लाना होगा तो क्वालिफाई हो पाएगा, ठीक है। परीक्षा शुल्क की हम बात करें तो जो भी सामान्य या फिर अनरिजर्व से जो भी श्रेणी से लोग आएंगे उनको एक हज़ार रुपया, ठीक है।
दिव्यांग हो गया, अति पिछड़ा वर्ग हो गया, पिछड़ा वर्ग हो गया, महिला हो गया, ई डब्ल्यू एस हो गया, उसको जो है सात सात सौ रुपये देना होगा। और जो एस सी एस टी है उनको जो है पाँच सौ रुपये का पेमेंट यहाँ पे करना होगा, तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर पाएंगे। तो इस तरह से मैंने जो है सभी जानकारी आपको कवर करने की कोशिश किया हुआ है। अब इसका जो फॉर्म है ना, आप देखेंगे तो इसमें बताया गया है, ठीक है, कि ऑलमोस्ट जो है सभी काम यहाँ पे हो चुका है और लगभग तीन सौ बयालीस कॉलेज की सैंतीस हज़ार तीन सौ पचास सीटों पे प्रीवियस साल एडमिशन हुआ था। इस साल तीन सौ चालीस से अधिक कॉलेज में करीब सैंतीस हज़ार सीटों पे जो है या फिर उससे अधिक सीटों पे जो एडमिशन होने वाली है। इन बातों को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और इसमें बोला गया है कि मार्च के दूसरे सप्ताह में ही आवेदन प्रक्रिया शुरू होने की संभावना है, यानी कि पंद्रह मार्च से पहले आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है पूरी तरह से स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो आप लोग तैयार रहेंगे, डॉक्यूमेंट बनवा लेंगे और जैसे ही इसका फॉर्म शुरू किया जाता है तो आपको हम जानकारी दे देंगे, जिसके माध्यम से आप किस तरह से फॉर्म को भरना है वो समझ लेंगे और फॉर्म को भर लेंगे। तो इस तरह से मैंने सभी जानकारी बता दी है। बाकी यहाँ पे तैयारी को लेकर जानकारी यहाँ पे दिया गया है कि बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जो कि एन सी ई टी से अप्रूव्ड नहीं है, तो उनका जो है यहाँ पे इसमें एडमिशन का कोई प्रोसेस नहीं रहेगा। ध्यान रखेंगे ये सब चीज़ों बोला जो कुछ इसमें मेंशन किया गया है, तो आप इसको पढ़ लेंगे, समझ लेंगे। बाकी एप्लीकेशन जैसे ही स्टार्ट होता है तो वीडियो मेरा आ जाएगा। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है सभी जानकारी इस वीडियो में कवर करने की कोशिश किया, ऑलमोस्ट आपको पता चल ही गया होगा। और कोई डाउट है तो जो प्रीवियस नोटिफिकेशन है उसको आप रीड आउट कर सकते हैं, जिसमें सभी जानकारी ऑलमोस्ट मेंशन किया गया है। और इस साल भी इसी प्रकार से एडमिशन होने की पूरी संभावना है। उम्मीद करते हैं कि वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।